हमारे मोबाइल में बहुत सारी यूज़फुल एप्लीकेशन को हम इंस्टॉल करके रखते हैं ताकि उसका हम किसी न किसी प्रकार से यूज कर सकें। जी हाँ दोस्तों, Google play store से इस प्रकार की एप्लीकेशन हमें मिल जाती है, बट लेकिन Google play store में टुडे जो भी एप्लीकेशन लॉन्च होती है उसके बारे में अधिक जानकारी के लिए वीडियो को पूरा देखें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएं ताकि इस प्रकार की इन्फॉर्मेटिव और यूज़फुल वीडियोस आपको मिल सके। प्ले स्टोर में जो भी एप्लीकेशन आती है वो पॉपुलर होने के बाद ही आपके सामने शो होती है, बट लेकिन आज यदि कोई एप्लीकेशन लॉन्च हुई है तो उसके बारे में कैसे जान सकते हैं हम, क्योंकि डेली हज़ारों लाखों एप्लीकेशन प्ले स्टोर में आती है। तो इसके लिए आपको सबसे पहले किसी भी ब्राउज़र का यूज़ करना है। क्रोम ब्राउज़र का फ़िलहाल हम यूज़ कर लेते हैं। क्रोम ब्राउज़र को जैसे ही ओपन करते हैं तो यहाँ पर आपको सर्चिंग वाले ऑप्शन में यहाँ पर टाइप करना है play dot Google dot com, ठीक है, play dot Google dot com जो कि ऊपर आ चुका है। इस प्रकार से आपको यहाँ पर सर्च करना है और इसे आगे प्रोसेस कर देना है। यहाँ पर देखिए इस प्रकार का आपके सामने इंटरफेस ओपन होगा और यहाँ पर ऊपर ही ऊपर कोने में जो कि तीर का निशान दिखाई दे रहा है या कुछ मोबाइलों में यहाँ पर तीन बिंदी का निशान दिखाई देता है, ठीक है। यहाँ पर बहुत सारी फिल्म्स भी आ जाती है जिसे कि आप यहाँ से इंस्टॉल कर सकते हैं और देख सकते हैं। तो इस तीर वाले निशान पर आपको जैसे ही क्लिक करते हैं तो यहाँ पर डेस्कटॉप साइड का एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। फिलहाल इस पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो ये कंप्यूटर के डेस्कटॉप के समान हमें हमारे मोबाइल में दिखाई देती है। और यहाँ पर कोने में देखिए एक ऐप्स, मूवीज़, बुक्स और वगैरह के कुछ ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, तो आपको ऐप्स वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, ठीक है। ऐप्स वाले ऑप्शन पर जैसे ही आप जाते हैं तो कुछ समय लोडिंग लेने के बाद इस प्रकार से इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाता है और यहाँ पर बहुत सारी एप्लीकेशन आपके सामने शो होने लगती है। कैटेगरी वाइज भी आप यहाँ पर एप्लीकेशन देख सकते हैं। और यहाँ पर देखिए ऊपर तीन ऑप्शन दिए गए, होम्स का, टॉप चार्ट्स का और न्यू रिलीज रिलीज एप्लीकेशन का, ठीक है। तो यहाँ पर न्यू रिलीज़ जो ऑप्शन दिया गया है इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपके सामने जो भी टुडे और एक दो दिन में जो भी एप्लीकेशन लॉन्च हुई है वो सारी एप्लीकेशन यहाँ पर आ जाती है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर देखिए बहुत सारी एप्लीकेशन आ जाती है। यहाँ पर आपको कैटेगरी वाइज भी एप्लीकेशन मिल जाती है। Top new free Android apps यहाँ पर दी गई है, यहाँ पे गेमिंग ऐप्स भी दी गई है और पेड गेमिंग ऐप्स भी दी गई है जिसका आप यूज कर सकते हैं। आपको और अधिक एप्लीकेशन देखने के लिए यहाँ पर सी मोर वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है और सी मोर वाले ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो यहाँ पर जो फ़िलहाल कुछ ही दिनों में पॉपुलर एप्लीकेशन जो लॉन्च हुई है वो सारी एप्लीकेशन आपके सामने यहाँ पर शो होने लग जाती है और बहुत सारी एप्लीकेशन जो कि आप डेली यूज़ करते हैं उसका यूज कर सकते हैं और बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव एप्लीकेशन भी आपके सामने शो होती है, ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।